नमस्कार मैं नम्रता सुपला आप देख रहे हैं वोईस ओफ राइट्स नीज आए देखते हैं खबरे विस्तार से खरगौन जिले की ग्रामुन से तीन माँ पहले घर से स्कूल जाने का कह कर गई धनगर समाज की नाबालिक के अब तक नहीं मिलने पर धनगर समाज संगठन के प्रदेश सध्यक्ष ने कैबिनेट मंत्री और भासपा जिलाध्यक्ष मिलकर लगाई गुहाद दरसल भासपा कार्याले में धनगर समाज संगठन के प्रदेश सध्यक्ष ने बताया कि खरगौन जिले की ग्रामुन से तीन माँ पहले समाज के जीतन धनगर की नाबालिक बेटी दीपाली घर से स्कूल के लिए निकली थी जो अब तक लापता है जिसको लेकर प्रदेश क कैबिनेट मंत्री प्रेम सिंग पटेल को आज पत्र दिया है वहीं भासपा कार्याले में भासपा जिलाद ध्यक्ष ओमसोनी को भी पत्र देकर जल्द बालिका को ढूंडने में सहयोग की अपेक्षा की है वहीं भासपा जिलाद ध्यक्ष ओमसोनी ने बताया कि बालिका को दूढ़ने के प्रयास के संबन्द में डी आईजी से बात की है जल्दी वालिका को ढूंड लिया जाएगा गौरत तलब है कि धनगर समाज दौरापूर में भी राजी सबासांसद लोकसबासांसद वा कैबिनेट मंत्री को ग्यापन सौपा गया था मेरा नाम मुकेद धनगर है और धनगर भारूर समाज संगटन मद्द परदेश का पद्देश अद्दिक से हूँ पिछले दिनों खरगों जिले के गराम उन में एक 14 वर्षी वाली का लापता हो गई थी 22 सितंबर को जिसकी रिकोर्ड भी उन थाने में दर्ज़े कराई गई इसके साथ ही साथ हमने सांसद मोदय को मंत्री जी प्रेम सिंग पटेल जी को मुख्य मंत्री जी को भी ग्यापन देकर आउगत कराया था लेकिन आज तक उस संबंद में कोई सपलता नहीं मिलिये और नहीं बच्ची का कोई पता लगा है तो अभी हम वरतमान में सासन की जो पाचार सहीता लगी है इस वजह से नहीं कोई रेली और अंदोलन हम कर रहे हैं बलकि वेक्तिगत समाज की परतिंदी मंडल आज मानी मंत्री जी प्रेम सिंग पटेल जी से मिले हम साथी साथ संगटन के जिला अद्यक से बढ़वानी जिले के ओम जी सोनी से भी मिले और समा अद्यक्ष भाई मुकेश धन्गर जी और उनके साथ पुरा प्रतिंदी मंडल आज जी ले के हमारे मंत्री जी सिंगानी प्रेम सिंगी पटेल साथ से और भारजियंता पाटी के कारले पर आकर उनने अपनी बात को रखी निश्य दूरुप से हमारी जो बीटिया है दीपा कि पूलिस उसको तलाज सेगी मानि मंत्री जी ने भी खरगोंजिले के एस पुर डियजी साब से बात करी निश्य दूरुप से जल्दी से जल्दी जल्दी बीटिया को हम अपने घर लेकर आएंगे बड़वानी से विज्य निकुम की रिपोर्ट